हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल studyfire में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूं विश्व के प्रमुख संगठन। दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके सभी आगामी एग्जामों के लिए, चाहे आरआरबी एनटीपीसी टीयर टू हो, चाहे आरआरसी ग्रुप डी हो, चाहे सीजीएल हो, चाहे यूपी लेखपाल हो, चाहे जितने भी स्टेट लेवल के एग्जाम हो, सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये आएगा ही आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी पहली संस्था। पहली संस्था के बारे में क्या है दोस्तों, और आप लोग दोस्तों इसे याद कैसे करेंगे, आपको याद नहीं करना है, इसी वीडियो को तीन से चार बार देख लेनी है, आपको ये सारी संस्थाएं याद हो जाएंगी। ठीक, चलिए देखते हैं अपनी पहली संस्था के बारे में। पहली संस्था है संयुक्त राष्ट्र। दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट संस्था है संयुक्त राष्ट्र। संयुक्त राष्ट्र की सबसे पहले पूछा जाता है कि इसकी स्थापना कब हुई है, तो संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई है 24 अक्टूबर 1945 में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो न्यूयॉर्क में, यूएसए के न्यूयॉर्क में इसका स्थापना। दोस्तों, पहले क्या होता था, एग्जाम में ऑप्शन क्या आता था, यही आपका 1945 आता था, लेकिन अब क्या हुआ है, पूरा एग्जैक्ट डेट देता है कि इसकी स्थापना कब हुई है, 24 अक्टूबर 1945। आपको पूरा याद करना पड़ेगा। क्या, 24 अक्टूबर 1945 में यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसका मुख्यालय यूएसए में है। इसके सदस्य देश कितने हैं, तो इसके सदस्य देश एक सौ तिरानवे इसके सदस्य देश हैं। और इसका जो नवीनतम सदस्य देश है वो कौन सा है, दक्षिणी सूडान है। और इसकी स्थापना कब जुड़ा था, 2011 में दक्षिणी सूडान यूनाइटेड नेशन से जुड़ा था। इसकी जो आधिकारिक भाषा दोस्तों, कितनी आधिकारिक भाषा है, तो इसकी छह आधिकारिक भाषा कौन कौन सी हैं, English, Spanish, French, Chinese, Arabic और रशियन। इसकी छह आधिकारिक भाषा हैं, लेकिन मुख्य रूप से जो उपयोग की जाती हैं वो इंग्लिश और फ्रेंच यूज की जाती हैं दोस्तों। आगे देखते हैं, मैंने आपको बता ही दिया कि इसमें मुख्य रूप से कितनी भाषाओं का प्रयोग किया जाता है, इंग्लिश और फ्रेंच का उपयोग किया जाता है। और दोस्तों, यूनाइटेड नेशन की स्थापना इक्यावन देशों ने मिलकर 1945 में किया था। कितने देशों ने, इक्यावन देशों ने मिलकर 1945 में किया था दोस्तों। और उन इक्यावन देशों में अपना भारत भी है दोस्तों। ठीक, आगे देखते हैं इसके महासचिव कौन है, तो इसके महासचिव एंटोनियो गुतरेस इसके महासचिव हैं। आगे देखते हैं, अगला है दोस्तों, यूनाइटेड नेशन के सभी सदस्य संयुक्त राष्ट्र महासभा के भी सदस्य होंगे। जो भी सदस्य यूनाइटेड नेशन के होंगे वे संयुक्त राष्ट्र महासभा के भी सदस्य होंगे दोस्तों। आगे मैं बात करूंगा संयुक्त राष्ट्र महासभा के बारे में। आगे देखते हैं, और दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि यूएन के कितने अंग हैं, तो यूनाइटेड नेशन के कुल छह अंग हैं। और उन छह अंग के बारे में पहले देखते हैं कौन सी है। जनरल असेंबली, जनरल असेंबली को हम यूनाइटेड नेशन महासभा बोलते हैं। दूसरा है सिक्योरिटी काउंसिल, तीसरा है सेक्रेटरिएट, चौथा है ट्रस्टीशिप काउंसिल, पांचवा है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, छठा है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल। ये इसके छह प्रमुख अंग है दोस्तों। अब इन छह प्रमुख अंगों के बारे में देखते हैं। ठीक दोस्तों, आगे देखिए, पहला अंग है संयुक्त राष्ट्र महासभा, General Assembly of United Nation. यह यूएन की एकमात्र ऐसी संस्था है दोस्तों जिसमें सभी सदस्यों का समान प्रतिनिधित्व है। यूनाइटेड नेशन में जितनी भी संस्थाएं उसमें से यही एक ऐसी संस्था है जिसमें सभी देशों का समान प्रतिनिधित्व है और सभी देशों में सबका अलग-अलग प्रतिनिधित्व है, परसेंटेज वाइज सबका अलग-अलग है। और यूनाइटेड नेशन को ही, यूनाइटेड नेशन की जो महासभा है इसको दोस्तों विश्व की लघु संसद कहते हैं। दोस्तों कई बार एग्जामों में पूछा गया है कि यूनाइटेड नेशन की, यूनाइटेड नेशन के किस संस्था को को लघु संसद कहते हैं, तो महासभा को विश्व की लघु संसद कहते हैं दोस्तों। ठीक, आगे देखते हैं इसका प्रमुख कार्य क्या है। इसका प्रमुख कार्य है अंतर्राष्ट्रीय घोषणा पत्र के अंतर्गत आने वाले सभी समय विषय पर चर्चा करना, सभी विषय का समय समय पर चर्चा करना। अगला है संयुक्त राष्ट्र के विभिन्न अंगों के दायरे में आने वाले प्रश्नों का पर विचार करना दोस्तों। आगे देखते हैं इसकी जो अगली संस्था है, छह अंगों का जो दूसरा अंग है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, कई बार एग्जाम में इसके बारे में पूछा है। इसका उद्देश्य क्या है? वैश्विक शांति और सुरक्षा इसका मुख्य उद्देश्य है। इसके अस्थायी सदस्य कौन-कौन से हैं? तो इसके पांच अस्थायी सदस्य हैं। वो कौन-कौन से दोस्तों? अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन इसके पांच अस्थायी सदस्य हैं। और इसका जो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का जो प्रमुख कार्य है वो कौन-कौन से हैं? तो इसका प्रमुख कार्य क्या है? अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक एवं सामाजिक सहयोग एवं विकास कार्यक्रमों में सहायता प्रदान करना। दोस्तों अस्थायी सदस्य कितने हैं? तो स्थायी सदस्य दोस्तों कितने हैं? पांच हैं। और अस्थायी सदस्य कितने हैं? दस हैं। उन अस्थायी सदस्य के बारे में आगे मैं जिक्र करूंगा। देखिए दोस्तों सुरक्षा परिषद में कुल कितने सदस्य हैं? कुल पंद्रह सदस्य हैं, पांच स्थायी सदस्य हैं और दस अस्थायी। अब उन दस अस्थायी के बारे में देखते हैं। दस देशों को अस्थायी सदस्यता दी गई है, ठीक, और हर साल पांच अस्थायी सदस्य चुने जाते हैं। उन दसों में से हर साल पांच अस्थायी सदस्य चुने जाते हैं। और जो अस्थायी सदस्य होते हैं दोस्तों उनका कार्यकाल दो वर्ष का होता है। जो अस्थायी सदस्य होते हैं उनका कार्यकाल दो वर्ष का होता है। जो अस्थायी सदस्य हैं उनका हमेशा के लिए वो सदस्य बने रहते हैं, ठीक। तो अस्थायी सदस्य के बारे में देखते हैं तो पांच सदस्य एशियाई या अफ्रीकी देशों से चुने जाते हैं, पांच सदस्य अफ्रीका या एशिया महाद्वीप से चुने जाते हैं, दो और आगे का है दो दक्षिणी अमेरिका देशों से, एक पूर्वी यूरोप से और दो पश्चिमी यूरोप से, कुल दस हो गए। पांच जो है एशिया और अफ्रीका महाद्वीप से चुने जाते हैं, दो अमेरिका से, एक पूर्वी यूरोप से, दो पश्चिमी यूरोप से चुने जाते हैं। आगे देखते हैं कि एशिया और यूरोप के बारे में दिया है, क्या दिया है आगे।
अफ्रीका और एशिया महाद्वीप के लिए निर्धारित पाँच सीटों में से तीन सीटें अफ्रीका के लिए, दो सीटें एशिया के लिए निश्चित की गई। उन जो दस अस्थायी सदस्य हैं उसमें से पाँच जो सदस्य हैं वो एशिया और अफ्रीका महाद्वीप के लिए निर्धारित की गई हैं। उसमें से जो तीन सदस्य हैं वो अफ्रीका देश के होंगे, अफ्रीका महाद्वीप के होंगे और दो सदस्य कहाँ से होंगे? तो ये एशिया महाद्वीप से होंगे दोस्तों, ठीक। आगे देखते हैं, अस्थायी सदस्यों के सभी सदस्य देशों का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्था यूनाइटेड महासभा द्वारा चुनते हैं, यानी कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में जो भी अस्थायी सदस्य होंगे उनको कौन नियुक्त करेगा? तो संयुक्त राष्ट्र महासभा उनको नियुक्त करेगी। अगला है, भारत अब तक सुरक्षा परिषद का आठ बार अस्थायी सदस्य बन चुका है। कितनी बार बन चुका है? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, आठ बार अस्थायी सदस्य बन चुका है Bharat United Nation Security Council का। आगे देखते हैं, उसकी अगली अगले छह अंगों में से तीसरा अंग है संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद। इसका फुल फॉर्म क्या है? इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल इसका फुल फॉर्म है। इसकी स्थापना कब हुई दोस्तों? तो इसकी स्थापना हुई 1945 में। सदस्य देश कितने हैं? तो चौवन इसके सदस्य देश हैं। और सीटों का आवंटन कैसे होता है? तो भौगोलिक क्षेत्र के आधार पर इसका, इनकी सीटों का आवंटन होता है। और दोस्तों कार्यकाल कैसे है? प्रत्येक सदस्य का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है। इसमें प्रत्येक सदस्य का कार्यकाल कितने साल के लिए होता है? तो तीन साल के लिए होता है। और दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट इसका है कि पूछा जाता है कि किस संस्था को heart of the UN system बोलते हैं, तो किस संस्था को बोलते हैं? संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद को the heart of the UN system कहा जाता है दोस्तों, ठीक। आगे देखते हैं, इस छह अंगों में से अगला अंग है, कौन कौन सा अगला अंग क्या है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। क्या है? इंटरनेशनल कोर्ट। तो इंटरनेशनल कोर्ट के बारे में देखते हैं दोस्तों। इसकी स्थापना कब हुई है? तीन अप्रैल 1946 में इसकी स्थापना हुई है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो नीदरलैंड के हेग में इसका मुख्यालय है। और इसके अध्यक्ष कौन है? जॉन ई डोंगी इसके अध्यक्ष हैं दोस्तों, ठीक। आगे दोस्तों, मुख्य न्यायाधीश सहित सभी न्यायाधीशों का कार्यकाल नौ वर्ष का होता है। कितने वर्ष का होता है? मुख्य न्यायाधीश सहित सभी न्यायाधीशों का कार्यकाल नौ वर्ष का होता है। आगे देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा पंद्रह न्यायाधीश चुने जाते हैं दोस्तों। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो पंद्रह न्यायाधीश चुने जाते हैं उसको कौन चुनता है? तो संयुक्त राष्ट्र महासभा चुनता है। और कितने न्याय, उनका कार्यकाल कितने समय का होता है? तो नौ वर्ष का उनका कार्यकाल होता है, ठीक दोस्तों। और आगे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक ही राष्ट्र के दो न्यायाधीश नहीं हो सकते हैं, एक ही राष्ट्र के दो न्यायाधीश नहीं हो सकते हैं। आगे है, इसकी भाषा कौन कौन सी है? तो फ्रेंच और अंग्रेजी दो भाषाएं यूज की जाती हैं। ठीक दोस्तों, आगे देखते हैं। इसकी अगली संस्था है संयुक्त राष्ट्र न्यास परिषद, ट्रस्टीशिप काउंसिल दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके बारे इससे भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। इसकी स्थापना कब हुई है? 1945 में हुई है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है। और 1999 से यह निष्क्रिय संगठन दोस्तों, यहाँ पर मिसप्रिंट है, सक्रिय नहीं, निष्क्रिय संगठन है ये 1999 में, निन्यानवे से। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका मुख्य उद्देश्य था दोस्तों उन देशों की सुरक्षा और प्रशासन संबंधी दायित्वों का निर्वहन करना जो द्वितीय विश्व युद्ध के, के बाद भी स्वतंत्र नहीं हो पाए थे दोस्तों। जो भी देश द्वितीय विश्व युद्ध के बाद स्वतंत्र नहीं हो पाए थे उन देशों की सुरक्षा और प्रशासन के दायित्वों का निर्वहन करना इसका काम था ट्रस्टीशिप काउंसिल। तो अब सारे देश स्वतंत्र हो गए हैं, इसीलिए संस्था भी बंद हो गई है 1999 से। आगे देखते हैं। अब दोस्तों वो सारे छह यूनाइटेड नेशन के छह अंग थे, उनके बारे में देख लें। अब हमारी अगली संस्था है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, संयुक्त राष्ट्र मुद्रा कोष, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसकी स्थापना कब हुई है? कई बार पूछा गया एग्जाम में। ब्रेटन वुड्स सम्मेलन की संकल्पना के आधार पर इसकी स्थापना 1944 में ब्रिटेन वुड्स ब्रेटन वुड्स सम्मेलन की संकल्पना की गई थी 1944 में। और इसका गठन कब हुआ था? तो औपचारिक गठन 1945 में 27 दिसंबर को हुआ था दोस्तों। और मोस्ट इंपॉर्टेंट आगे है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और आईबीआरडी। दोस्तों आईबीआरडी को विश्व बैंक कहते हैं। इन दोनों इन दोनों संस्थाओं को ब्रेटन वुड्स का ट्विंस भी कहा जाता है। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि किन दो संस्थाओं को ब्रेटन वुड्स की ट्विन संस्था कहते हैं, तो आईएमएफ और आईबीआरडी को कहते हैं। इसका मुख्यालय कहाँ पर है आईएमएफ का? तो वाशिंगटन डीसी है। इसे कुल सदस्य कितने हैं दोस्तों? तो 190 सदस्य देश हैं। और नवीनतम सदस्य कौन सा है? तो अंडोरा नवीनतम सदस्य है दोस्तों। और कई बार आपसे पूछा है कि आईएमएफ की करेंसी के बारे में, तो आईएमएफ की करेंसी कौन सी है? एसडीआर है, स्पेशल ड्राइंग राइट इसकी करेंसी होती है। इसका फुल फॉर्म भी पूछा गया है कई बार एग्जाम में। चलिए आगे देखते हैं। अगली हमारी संस्था है विश्व बैंक दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आईबीआरडी को ही हम क्या कहते हैं? विश्व बैंक कहते हैं। ठीक दोस्तों, अब विश्व बैंक की भी की स्थापना ब्रेटन वुड्स सम्मेलन से 1944 में हुई थी दोस्तों। ठीक, और इसके जो संस्थापक है मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया है, इसके संस्थापक कौन कौन है? John Maynard Keynes, Harry Dexter White, ये इसके संस्थापक हैं दोस्तों। कई बार पूछा गया है इनके संस्थापक के बारे में, तो कौन कौन से हैं? John Maynard Keynes, Harry Dexter White इसके संस्थापक हैं।
और दोस्तों विश्व बैंक के कुछ समूह हैं, इन समूहों के बारे में देखते हैं कौन कौन से हैं। पहला आईबीआरडी, आईबीआरडी को हम आईबीआरडी को ही हम विश्व बैंक कहते हैं। इसका फुल फॉर्म देख लेते हैं, the international bank for reconstruction and development. और दूसरा आईडीए, आईडीए का फुल फॉर्म क्या है? The international development association. IFC का है द इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन है। मीगा का क्या है? The multi sectoral investment guarantee agency, MIGA का फुल फॉर्म है। ICSID international centre for settlement of investment dispute, इसका फुल फॉर्म है। ठीक, भारत आईसीएसआईडी का सदस्य नहीं है दोस्तों। अब इन छह समूहों के बारे में देखते हैं कि इनकी स्थापना कब हुई है, इनका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इन सभी के बारे में देखते हैं दोस्तों। इसका जो पहली समूह का पहली जो संस्था है वो आईबीआरडी, मैंने भी बताया, अंतर्राष्ट्रीय विकास और पुनर्निर्माण बैंक। ठीक दोस्तों, अब इसकी स्थापना के बारे में पूछता है, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1944 में। और इसी संस्था को मैंने बताया दोस्तों, इसी को हम विश्व बैंक कहते हैं। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी के। तो आपसे पूछ सकता है कि विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी, तो 1944 में इसका मुख्यालय पूछ सकता है, तो मुख्यालय भी कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी में। इसकी स्थापना ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के दौरान हुई थी दोस्तों। ठीक, अब ब्रेटन वुड्स सम्मेलन का आधिकारिक नाम क्या था? तो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन का आधिकारिक नाम क्या था? संयुक्त राष्ट्र मौद्रिक और वित्तीय सम्मेलन, United Nation monetary and finance conference, इसका इसका आधिकारिक नाम था दोस्तों। आगे देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय विकास और पुनर्निर्माण बैंक को ही विश्व बैंक कहते हैं, मैंने बता दिया है आपको। आगे देखते हैं, इसका तत्कालिक उद्देश्य द्वितीय विश्व युद्ध और विश्वव्यापी संकट से जूझ रहे देशों का मदद करने के लिए यह संस्था बनाई गई थी विश्व बैंक। और आगे मोस्ट इंपॉर्टेंट दिया है दोस्तों, जब तक कोई सदस्य आईएमएफ का सदस्य नहीं बनता तब तक वह विश्व बैंक की सदस्यता नहीं मिलती उसको। यानी कि जब तक कोई सदस्य आईएमएफ का सदस्य नहीं बनता है तब तक आईबीआरडी का सदस्यता उसे नहीं मिलती। यानी कि कोई भी देश जब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का सदस्य बन जाता है तभी वह विश्व बैंक का सदस्य माना जाएगा। ठीक दोस्तों, आगे देखते हैं, अगली संस्था आपकी अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसी। यह विश्व की विश्व बैंक की एक अनुषंगी संस्था है। दोस्तों इससे एग्जाम में पूछा था टीयर वन में रेलवे के कि किस संस्था को रियायती ऋण देने वाली खिड़की कहते हैं, तो आईडीए को ही कहते हैं। इसके बारे में देखते हैं, जिस इस बैंक को रियायती ऋण देने वाली खिड़की अर्थात उदार खिड़की भी कहते हैं। और इसकी स्थापना के बारे में पूछा था, इसकी स्थापना 1960 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो वाशिंगटन डीसी में है। और इसकी स्थापना के सर सर्वप्रथम अमेरिका के सीनेटर मॉनरोने ने रखा था। किसने रखा था? मॉनरोने ने इसकी स्थापना का संकल्पना पहली बार रखा था। ये कौन थे? अमेरिका के एक सीनेटर थे। वर्तमान में इसके कुल सदस्य कितने हैं? तो एक सौ तिहत्तर हैं दोस्तों, ठीक। और दोस्तों ये विश्व को जो भी डेवलपिंग कंट्री है उनको यह ब्याज देती है और यह ब्याज नियर अबाउट ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट पर देती है दोस्तों, ठीक। तो इसीलिए इसे रियायती ऋण देने वाली खिड़की कहते हैं, क्योंकि ये बहुत ही उदार खिड़की है और बहुत ही कम इंटरेस्ट पर ब्याज देती है देशों को, ठीक। आगे देखते हैं, अपनी अगली संस्था है अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन, ठीक। इसकी स्थापना कब हुई दोस्तों? उन्नीस सौ छप्पन में हुई है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में है। यह संयुक्त राष्ट्र की एक विशिष्ट अभिकरण है। इसका उद्देश्य क्या है कि गंभीर समस्याओं से जूझ रहे देशों में निजी आंशिक रूप से सरकारी उद्यमों में वृद्धि द्वारा आर्थिक विकास को आगे बढ़ाना इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? गंभीर समस्याओं से जूझ रहे देशों में निजी आंशिक रूप से सरकारी उद्यमों की वृद्धि द्वारा आर्थिक विकास को आगे बढ़ाना आईएफसी का मुख्य उद्देश्य था। वर्तमान में इसके कुल कितने सदस्य हैं? तो एक सौ चौरासी इसके वर्तमान में सदस्य देश हैं। आगे देखते हैं, इसकी अगली संस्था कौन सी है? मीगा, बहुपक्षीय निवेश गारंटी संस्था, मैंने बता दिया था पीछे। और इसकी स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई दोस्तों। देखिए पहले मैंने बताया आईडीए, आईडीए की स्थापना कब हुई है? 1960 में। फिर मैंने बताया आईएफसी, आईएफसी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ छप्पन में। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो वाशिंगटन। और इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अट्ठासी में। इसका मुख्यालय कहाँ पर? वाशिंगटन डीसी है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है देशों मतलब सदस्य देशों में एफडीआई को बढ़ावा देना ताकि आर्थिक विकास में मदद मिल सके, गरीबी को कम करना, लोगों के जीवन को बेहतर बनाया जा सके। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था कि, कि देशों में जो विकासशील देश हैं या जो भी इसके सदस्य देश हैं इनमें एफडीआई को बढ़ावा देना। एफडीआई का मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, जो दूसरे देश, हाँ, जैसे हमारे देश में कोई अदर कंट्री का आके इन्वेस्टमेंट करेगा तो उसे हम एफडीआई बोलते हैं, ठीक। और इससे क्या होगा, लोगों को रोजगार मिलेंगे तो आर्थिक विकास में मदद मिलेगी और गरीबी कम होगी और लोगों के जीवन को बेहतर बनाया जा सकेगा। ये इसका मुख्य उद्देश्य था। और इसके सदस्य देश कितने हैं? एक सौ इक्यासी हैं और भूटान इसका लास्ट सदस्य बना था, एक सौ इक्यासीवां सदस्य। चलिए आगे देखते हैं, अगली संस्था है निवेश विवादों को सुलझाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र आईसीएसआईडी बनाया गया था दोस्तों, ठीक। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। इसके सदस्य देश कितने हैं? तो एक सौ इकसठ इसके सदस्य देश हैं। इसका उद्देश्य क्या था? अंतर्राष्ट्रीय निवेश विवादों के सुलह और मध्यस्थता के लिए सदस्य बनाए गए दोस्तों। इसलिए बनाए गए थे जैसे कोई कंट्री आकर के हमारे कंट्री में निवेश करे, ठीक, और किसी कारणवश उसका पैसा फंस जाए या कोई भी दिक्कत हो जाए तो क्या होगा, ये ये वो जो वह जो कंपनी होगी वह इसी संस्था में जाकर के अपनी शिकायत करेगी, तब जाकर के यह उनका मैटर सुलझाएगी। ठीक दोस्तों, और भारत इसका सदस्य देश नहीं है, मोस्ट इंपॉर्टेंट भारत इसका सदस्य देश नहीं, लेकिन इंडिया और पाकिस्तान के बीच सिंधु नदी जल विवाद को इसी संस्था ने सुलझाया था। दोस्तों यह सदस्य नहीं, भारत इसका सदस्य नहीं, फिर भी यह संस्था सिंधु नदी जल विवाद को भारत और पाकिस्तान के बीच में सुलझाया था। ठीक, आगे देखते हैं। अब हो रहा उसके अंक के बारे में। अब हम अपना विश्व बैंक के जो समूह थे उनके बारे में। अब हम अपनी अगली संस्था देखते हैं। अगली संस्था है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, worldbank इकोनॉमिक फोरम। क्या दोस्तों अगली संस्था है world economic forum. World economic forum विश्व आर्थिक मंच, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1971 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो स्विट्जरलैंड के जिनेवा में इसका मुख्यालय है। इसके संस्थापक कौन थे दोस्तों? मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्रोफेसर एम राव क्लास इसके संस्थापक थे। और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कई रिपोर्ट जारी करती है, उन रिपोर्टों के बारे में देख लेते हैं। पहली रिपोर्ट है ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स, कई बार एग्जामों में इसके बारे में पूछा गया है। ग्लोबल जेंडर गैप दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल जेंडर गैप भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है। ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट भी यही जारी करता है। Inclusive growth and development report भी यही जारी करता है। इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स भी यही जारी करता है। आगे देखते हैं दोस्तों, अगली हमारी संस्था है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट संस्था है यूनेस्को। ये तो मान लीजिए हर एग्जाम में इससे क्वेश्चन बनना तय है और कई बार सबसे पहले यही पूछ देता है कि यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है। तो यूनेस्को का जो फुल फॉर्म है दोस्तों, United Nation Educational and Scientific Cultural Organization. क्या इसका फुल फॉर्म है? United Nation Educational Scientific and Cultural Organization इसका फुल फॉर्म है दोस्तों। इसकी स्थापना कब हुई है? 16 नवंबर 1945 को इसकी स्थापना हुई है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो फ्रांस की राजधानी पेरिस में इसका मुख्यालय है। इसके सदस्य देश कितने हैं? तो एक सौ तिरानवे इसके सदस्य देश हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट है केम प्रस्ताव से इसकी स्थापना हुई दोस्तों। अब केम क्या है दोस्तों? केम का फुल फॉर्म देखते हैं। Conference of allied ministry of education इसका फुल फॉर्म है। केम प्रस्ताव के तहत यूनेस्को की स्थापना की गई थी और कलिंग पुरस्कार भी यूनेस्को द्वारा ही दिया जाता है। कलिंग में भारत में पुरस्कार दिया जाता है कलिंग पुरस्कार, और यह किसके द्वारा दिया जाता है? तो यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है।
अगली संस्था है दोस्तों वर्ल्ड हेल्थ ORGANIZATION. दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है डब्ल्यू एच ओ। अभी पेंडेमिक आया था कोविड नाइन्टीन का, उसमें इसका जिक्र बहुत बार हुआ था। तो इसको देखते हैं किसकी स्थापना कब हुई थी। तो इसकी स्थापना 1948 में हुई थी, 7 अप्रैल 1948 में इसकी स्थापना हुई थी डब्ल्यू एच ओ की। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो स्विट्जरलैंड के जिनेवा में इसका मुख्यालय है। इसके सदस्य देश कितने हैं? एक सौ चौरानवे इसके सदस्य देश है। यह अंतर सरकारी संगठन है दोस्तों। और डब्ल्यू एच ओ का पहले क्या नाम था इसके बारे में देखते हैं। इसका पहले नाम क्या था? इंटरनेशनल सैनिटेशन कॉन्फ्रेंस। क्या नाम था इसका पहले? इंटरनेशनल सैनिटेशन कॉन्फ्रेंस। ये भी आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। आगे देखते हैं दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ की स्थापना का प्रस्ताव तीन व्यक्तियों द्वारा रखा गया था। वो कौन कौन से तीन व्यक्ति हैं ये भी देख लेते हैं। जेमांग जे कहाँ के थे? चाइना के। कार्ल एवं नॉर्वे के थे। गेराल्डियो पाउली सोयूज ये कहाँ के थे? ब्राजील के। तीन व्यक्ति थे, कौन कौन से थे? जेमांग जे, कार्ल एवांग, गेराल्डो डी पाउली सोयूज। ये तीन व्यक्ति थे जिन्होंने डब्ल्यू एच की डब्ल्यू एच ओ की स्थापना का, उन्होंने डब्ल्यू एच ओ की स्थापना का प्रस्ताव रखा था। और डब्ल्यू एच ओ के दोस्तों छह क्षेत्रीय कार्यालय हैं, उसके बारे में देखते हैं। <clears throat> वो छह क्षेत्रीय कार्यालय कौन कौन से हैं? छह क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ कहाँ पर हैं इसके? तो पहला है हरारे, कहाँ पर है? अफ्रीका में है। दूसरा है कोपेनहेगन, यूरोप में है। तीसरा है नई दिल्ली, भारत में भी इसका हेडक्वार्टर है, इसका कार्यालय है, दक्षिण पूर्व एशिया के लिए है, वाशिंगटन डीसी में है। अगला है कायरो, पूर्व मेडिटेरियन में है। और अगला है मनीला, पश्चिमी प्रांत में है दोस्तों। ठीक, छह कार्यालय कहाँ कहाँ पर है? हरारे में है, कोपेनहेगन में है, नई दिल्ली में है, वाशिंगटन डीसी में है, कायरो में है और मनीला में इसके छह कार्यालय हैं, क्षेत्रीय कार्यालय। आगे देखते हैं दोस्तों, अगली संस्था है दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है खाद्य और कृषि संगठन, फूड एंड एग्रीकल्चर ORGANIZATION. इसकी स्थापना कब हुई थी? 1945 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इटली की राजधानी रोम में है। और इसका सदस्य, इसके सदस्य देश कितने? एक सौ चौरानवे। और दोस्तों 2020 के लिए शांति के लिए नोबेल पुरस्कार भी इसी संस्था को दिया गया था, फूड एंड एग्रीकल्चर ORGANIZATION को। ठीक दोस्तों, आगे देखते हैं अपनी अगली संस्था है। अगली संस्था है संयुक्त राष्ट्र बाल कोष। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों संयुक्त राष्ट्र बाल कोष। इसका फुल फॉर्म क्या है? यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड इसका फुल फॉर्म है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 11 दिसंबर 1946 को इसकी स्थापना हुई थी। यह उन्नीस सौ तिरपन में यूएन का अस्थायी सदस्य बना था दोस्तों। क्या?
पहले इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियालीस में, लेकिन यूनाइटेड नेशन का अस्थायी सदस्य इसे बना दिया गया था उन्नीस सौ तिरपन में। इसके सदस्य देश कितने हैं? तो एक सौ नब्बे इसके सदस्य देश हैं। और इसका पूर्ववर्ती, इसका पहले नाम क्या था? यूनिसेफ तो बाद में पड़ा, इससे पहले इसका नाम क्या था? United Nation International Children Emergency Fund. क्या था? United Nation International Children Emergency Fund इसका नाम था। आगे देखते हैं दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आगे इसका पॉइंट, इसकी स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? तो पोलैंड के चिकित्सक लुडविक रॉसमन ने यूनिसेफ के गठन में प्रमुख भूमिका निभाई थी। कहाँ के चिकित्सक? आगे देखते हैं। अगली संस्था दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है general agreement on trade on tariff and trade. इसका सबसे पहले तो फुल फॉर्म पूछ देता है कि गेट का फुल फॉर्म क्या है, तो general agreement on tariff and trade. ठीक दोस्तों, और इसकी स्थापना पूछता है, इसकी स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई है और तेईस सदस्य तेईस देशों द्वारा इसकी स्थापना की गई है। इसका उद्देश्य क्या है? वैश्विक व्यापार को बढ़ावा देना इसका मुख्य उद्देश्य है। और उरुग्वे राउंड के दौरान इसकी इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया गया था? डब्ल्यूटीओ की स्थापना कर दी गई थी। किस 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 राउंड के दौरान? उरुग्वे राउंड के दौरान। कब? उन्नीस सौ पंचानवे में। यानी कि आपसे पूछ सकता है कि डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ पंचानवे। डब्ल्यूटीओ के बारे में आगे है, मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप देख लीजिए, पहले क्या था? गेट था, उन्नीस सौ सैंतालीस में इसकी स्थापना हुई थी, तेईस देशों द्वारा स्थापित किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? वैश्विक व्यापार को बढ़ावा देना। और इसका नाम इस, इस, इसका इस संस्था को हटा करके डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब कर दी गई थी? तो उन्नीस सौ पंचानवे में कर दी गई थी। आगे देखते हैं, अब डब्ल्यूटीओ के बारे में देखते हैं। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना कब की गई? एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को इसकी स्थापना की गई थी और इसकी स्थापना मराकेश समझौते के तहत इसकी स्थापना की गई थी दोस्तों। ठीक, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो स्विट्जरलैंड के जिनेवा में इसका मुख्यालय है। इसके सदस्य देश कितने हैं? तो एक सौ चौंसठ इसके सदस्य देश हैं दोस्तों। ठीक, आगे देखते हैं। अगली हमारी संस्था दोस्तों international labour organisation, most important है दोस्तों ये इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तो 1919 में वर्साय संधि द्वारा इसकी स्थापना हुई थी। किस संधि द्वारा दोस्तों? मोस्ट इंपॉर्टेंट संधि वर्साय की संधि के द्वारा 1919 में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई थी। और 1946 से यह यूएन की विशिष्ट एजेंसी है। 1946 से यूएन की विशिष्ट एजेंसी है। इसकी इसका मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? तो इसका मुख्यालय जिनेवा में है, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। सदस्य देश कितने हैं? तो एक सौ छियासी इसके सदस्य देश हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उन्नीस में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। इसके सदस्य देश कितने? एक सौ छियासी हैं। और उन्नीस सौ उनहत्तर में वैश्विक शांति के लिए इसे नोबेल पुरस्कार दिया गया था इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को दोस्तों। ठीक, आगे देखते हैं।
अगली हमारी संस्था है, मोस्ट इंपॉर्टेंट संस्था है दोस्तों, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क। सबसे पहले तो आपसे यही पूछ देता है कि सार्क का फुल फॉर्म क्या है। तो सार्क का फुल फॉर्म देख लीजिए, South Asian Association for Regional Cooperation दोस्तों, इतना ही सार्क का फुल फॉर्म, लेकिन उसके आगे भी जोड़ा गया है क्या, इंटरनेशनल बिजनेस, ठीक, ये बिजनेस के सहयोग के लिए बनाया गया था। इसकी स्थापना कब की गई थी दोस्तों? तो इसकी स्थापना हुई थी 8 दिसंबर 1985 को। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो काठमांडू में है। इसके सदस्य देश कितने हैं? तो 8 इसके सदस्य देश हैं और 2007 में अफगानिस्तान इसमें शामिल हुआ था। दोस्तों इसकी स्थापना कब हुई थी? 1985 में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो नेपाल की राजधानी काठमांडू में है और इसके सदस्य देश कितने हैं? 8 हैं और 2007 में अफगानिस्तान भी इसमें शामिल हुआ था। अब इन 8 देशों को हम कैसे याद करें? तो दोस्तों अगर आप सभी लोगों ने वर्ल्ड का मैप देखा होगा, आपके पास वर्ल्ड मैप है, तो आप सबसे पहले अफगानिस्तान से उठाइए। अफगानिस्तान से पूर्व दिशा में आते चलिए। अफगानिस्तान के पास, अफगानिस्तान के बाद कौन सा देश है? पाकिस्तान। पाकिस्तान के बाद कौन सा देश है? अपना भारत है। भारत के बाद कौन सा है? नेपाल है। नेपाल के बाद कौन सा है? भूटान है। भूटान के बाद कौन सा देश है? बांग्लादेश। बांग्लादेश अब सीधे नीचे आइए तो श्रीलंका है, ठीक। फिर कौन सा है? फिर मालदीव है। तो ये आठ देश आप आराम से अगर मैप में तीन चार बार देख लेंगे तो आपको ये याद हो जाएंगी संस्थाएं, ठीक। तो चलिए आगे देखते हैं। इसकी पहली बैठक कोलंबिया में 1981 में हुई थी दोस्तों। सार्क की स्थापना के लिए जिक्र किया गया था, कहाँ पर किया गया था? कोलंबिया में 1981 में किया गया था और 1985 में इसकी स्थापना कर दी गई थी दोस्तों, ठीक। आगे देखते हैं। अगली संस्था दोस्तों हमारी बिम्स्टेक, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बिम्स्टेक का भी सबसे पहले तो फुल फॉर्म ही पूछता है। तो बिम्स्टेक का फुल फॉर्म क्या है? Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economical Cooperation इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 6 जून उन्नीस सौ संतानवे में इसकी स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों इसका मुख्यालय ढाका में है, ठीक। और बैंकॉक घोषणा के माध्यम से इसकी स्थापना की गई थी दोस्तों, ठीक। और इसके सदस्य देश कितने हैं? तो 7 इसके सदस्य देश हैं। दोस्तों बंगाल की खाड़ी से जो लगे हुए देश हैं वो वही 7 देश इसके बिम्स्टेक के सदस्य देश हैं। तो अब देखिए कौन कौन से सदस्य देश। सबसे पहले जब बिम्स्टेक की स्थापना हुई थी तो 4 देशों ने इसकी स्थापना में अहम भूमिका निभाई थी। कौन कौन से देश थे? बांग्लादेश, भारत, श्रीलंका और थाईलैंड। 4 देशों ने मिलकर बिम्स्टेक की स्थापना किया गया था। बाद में 3 देश और जोड़ दिए गए थे और तो कुल 7 देश बन गए। तो 7 देश कौन कौन से हैं? अब भारत से उठाइए, भारत, फिर नेपाल, फिर भूटान, फिर बांग्लादेश, फिर कौन सा है? म्यांमार, फिर थाईलैंड, फिर नीचे आ जाइए वो श्रीलंका। आप मैप में अगर 3-4 बार देख लेंगे तो ये भी संस्था आपको, ये, ये भी इस संस्था के भी सदस्य देश आपको याद हो जाएंगे।
चलिए अगली संस्था हम देखते हैं। अगली हमारी संस्था है ब्रिक्स दोस्तों। ब्रिक्स की चर्चा 2001 में जिम ओ नील द्वारा की गई थी। अब दोस्तों ब्रिक्स में कुल पाँच देश हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2009 में। और इसके सदस्य देश कितने हैं? पाँच है दोस्तों। और पाँच कौन कौन से हैं? ब्रिक्स के नाम में ही छिपा हुआ है। बी से ब्राजील हो गया, आर से रसिया हो गया, आई से इंडिया हो गया, सी से चाइना हो गया और एस से साउथ अफ्रीका। ये पाँच इसके सदस्य देश है। और हर साल जैसे मान लीजिए इसकी अध्यक्षता कैसे की जाती है, मान लीजिए इस, इस साल ब्राजील ने कर लिया इसकी अध्यक्षता, तो अगले साल कौन करेगा? रसिया, उसके बाद इंडिया करेगा, फिर उसके बाद चाइना, फिर उसके बाद साउथ अफ्रीका। हर साल इसी क्रम में देश इसकी अध्यक्षता करते हैं। और पहला ब्रिक्स सम्मेलन 2009 में एकांतेरिबर्ग रसिया में किया गया था। ठीक दोस्तों, आगे देखते हैं। अगली हमारी जो संस्था है दोस्तों न्यू डेवलपमेंट बैंक ब्रिक्स, जो ब्रिक्स संस्था है उसी उसी देश के सदस्य देशों ने मिलकर के न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की थी। 2012 में नई दिल्ली में आयोजित चौथे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान पहली बार न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना के बारे में चर्चा की गई थी दोस्तों। ठीक, फोर्टेलेजा ब्राजील में आयोजित ब्रिक्स शिखर सम्मेलन पर 100 अरब डॉलर की शुरुआती धन के साथ इसका शुरुआत किया गया था न्यू डेवलपमेंट बैंक की दोस्तों। ठीक, आगे देखते हैं। अब जो है इसकी स्थापना न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना दो हज़ार दो हज़ार बारह में तो नई दिल्ली में सम्मेलन पर चर्चा हुई थी, लेकिन इसकी स्थापना कब की गई थी? 2014 में। इसका औपचारिक नाम भी क्या है? ब्रिक्स बैंक भी कहते हैं। न्यू डेवलपमेंट बैंक को ब्रिक्स बैंक भी कहते हैं। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो चाइना के शंघाई में है। और इसके पहले अध्यक्ष कौन है? के वी कामत। कहाँ से थे ये? भारत के इसके पहले अध्यक्ष थे के वी कामत। अगली हमारी संस्था है, देखते हैं दोस्तों। अगली संस्था है Asian infrastructure investment bank A I I B दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी संस्था है A I I B Asian infrastructure investment bank इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 2016 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो चाइना के राजधानी बीजिंग में है। इसके सदस्य देश कितने? 123, एशिया और गैर एशिया ये इसके सदस्य 103। आगे देखते हैं। अगली संस्था दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है एशियाई विकास बैंक एडीबी। एडीबी का मुख्य की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ में दोस्तों। कब हुई थी? कई बार आपसे एग्जाम में पूछा है। एशियाई डेवलपमेंट बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो 19 दिसंबर उन्नीस सौ में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो फिलीपींस की राजधानी मनीला में है। और इसके सदस्य देश कितने हैं? तो अड़सठ इसके सदस्य देश हैं दोस्तों। आगे देखते हैं।
इसका अध्यक्ष प्रारंभ से ही जापान करता है दोस्तों। एक्चुअली जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है दोस्तों, इसकी स्थापना जापान ने किया था, इसीलिए इसकी अध्यक्षता प्रत्येक साल जापान ही करता है दोस्तों। आगे देखते हैं, अगली हमारी संस्था दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी सेवन। जी सेवन का मतलब सात का मतलब हो गया इसमें सात सदस्य देश हैं दोस्तों, ठीक। अब देखते हैं इसकी स्थापना कब हुई थी, 1975 में। यह अंतर सरकारी संगठन है और उन्नीस सौ संतानवे में दोस्तों रूस शामिल हुआ था, इसीलिए इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया गया था, जी एट कर दिया गया था। लेकिन 2014 में रूस इससे निष्कासित हो गया था, तो फिर से यह जी सेवन बन गया था। अब जी सेवन में कुल कितने सदस्य देश हैं इसको देख लेते हैं दोस्तों। तो कुल सदस्य देश कितने हैं, सात हैं। तो कौन-कौन से देश हैं, France, Italy, Germany, UK, Japan, USA और कनाडा। अब देखिए इसमें चार देश तो दोस्तों यूरोप के हैं। कौन-कौन से हैं ये चार, फ्रांस, इटली, जर्मनी और यूके हैं, और दो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के हैं। तो कौन-कौन से हैं, यूएसए और कनाडा। एक यूरोप, एक एशिया महाद्वीप का है, वो जापान है। तो इसके सात देश हैं, चार यूरोप से हैं, दो, दो उत्तरी अमेरिका से हैं और एक, एक एशिया से अपना ये जापान, ठीक। तो कुल कितने हैं, सात इसके सदस्य देश हैं। आगे देखते हैं, अगली संस्था है दोस्तों G twenty. Most important twenty मतलब इसके कुल कितने सदस्य हैं, बीस सदस्य हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ निन्यानवे में। जी सेवन की स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में हुई थी। जी ट्वेंटी की स्थापना कब हुई है दोस्तों, उन्नीस सौ निन्यानवे में। यह भी एक अंतर सरकारी संगठन है। अध्यक्ष प्रत्येक वर्ष सदस्य देश बारी बारी से बनते हैं इसके अध्यक्ष दोस्तों, ठीक। और इसके जो संस्थापक सदस्य हैं, जो सदस्य जी सेवन के थे वही इसके संस्थापक सदस्य हैं दोस्तों। जी सेवन में कौन कौन से थे, USA, Canada, UK, Germany, Japan, France, Italy, यही सदस्य थे। यही इसके जी ट्वेंटी के भी संस्थापक सदस्य हैं। अब बीस देश इसके सदस्य हैं, वो बीस देशों के बारे में देखते हैं कौन कौन से इसके बीस देश हैं। तो कौन कौन से देश हैं, Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, European Union. अब यूरोपियन यूनियन में दोस्तों तीस देश हैं, सत्ता तीस देश हैं यूरोपियन यूनियन में। सत, यूरोपियन यूनियन में दोस्तों कुल सत्ताईस देश हैं, तो सत्ताईस देश को एक देश जोड़ा गया है, ठीक। France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, तुर्की, यूके और यूएसए, ये इसके पूरे बीस सदस्य देश हैं। आगे देखते हैं, अगली हमारी संस्था है यूरोपियन यूनियन। अभी मैंने जिक्र किया कि यूरोपियन यूनियन भी उसका सदस्य जी ट्वेंटी का। यूरोपियन यूनियन में कितने देश हैं? तो सत्ताईस देश हैं। इसकी स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई है। लिस्बन संधि के तहत यूरोपियन यूनियन की स्थापना की गई थी दोस्तों। जो भी यूरोप के देश हैं यही सारे यूरोपियन यूनियन के सदस्य हैं। आगे देखते हैं, अगली हमारी संस्था दोस्तों ओपेक, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ओपेक, ठीक। ओपेक का फुल फॉर्म क्या है? Organisation of petroleum exporting country. सबसे पहले तो आपसे फुल फॉर्म पूछा जाता है कि ओपेक का फुल फॉर्म क्या है, organisation of petroleum exporting country. इसकी स्थापना कब हुई है? तो 1960 में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में इसका मुख्यालय है। इसकी जो स्थापना हुई थी दोस्तों बगदाद सम्मेलन के दौरान इसकी स्थापना की गई थी। यह एक अस्थायी अंतर सरकारी संगठन है दोस्तों, ठीक। इसका उद्देश्य क्या है? सदस्य देशों के पेट्रोलियम नीतियों के संबंध में एकीकरण को बढ़ावा देना। क्या करना? एकीकरण। एकीकरण को क्या बोलते हैं? मोनोपोली। दोस्तों एनटीपीसी टीयर वन में ये पूछा था, कई संस्थाएं दे दिया था और आपसे पूछा था कि कौन सी संस्था है जो मोनोपोली का रूल फॉलो करती है, जिसे मोनोपोली है, तो कौन सी संस्था है? ओपेक। मोनोपोली मतलब होता है कुछ लोगों का, कुछ लोगों का संगठन, कुछ छोट, कुछ बहुत ही कम लोगों का जो ऑर्गेनाइजेशन होता है उसे मोनोपोली, कुछ लोग उसमें होते हैं, तो कुछ दस बारह कंट्री हैं ओपेक में, तो वही इसीलिए पूछा था कि कौन सी संस्था है, तो उसका आंसर क्या होता है? ओपेक उसका राइट आंसर था। और इसके संस्थापक सदस्य कौन कौन से हैं? ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला। और ये संस्था दोस्तों पेट्रोलियम से रिलेटेड है, पेट्रोलियम के एक्सपोर्टिंग से रिलेटेड, जो भी पेट्रोल का उत्पादन करती हैं वो कंट्रियां इसका सदस्य देश हैं। आगे देखते हैं, अगली संस्था है दोस्तों OECD. Actually OECD Bharat, OECD का सदस्य भारत नहीं है, लेकिन फिर भी एग्जाम में पूछा जाता है। ओईसीडी का फुल फॉर्म क्या है? The organisation for economic cooperation and development इसका फुल फॉर्म है। इसकी स्थापना कब हुई है? 1960 में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। भारत इसका सदस्य नहीं है। और इसके कुल सदस्य कितने हैं? तो 36 इसके कुल सदस्य देश हैं दोस्तों, ठीक। आगे देखते हैं, अगली संस्था है दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है खाड़ी सहयोग परिषद। खाड़ी सहयोग परिषद की स्थापना कब हुई है दोस्तों? तो उन्नीस सौ इक्यासी में हुई है खाड़ी सहयोग परिषद की। और इसका सचिवालय या मुख्यालय कहाँ पर है? तो सऊदी अरब के रियाद में इसका मुख्यालय है। यह एक सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक संगठन है। इसकी आधिकारिक भाषा क्या है? तो अरबी इसकी आधिकारिक भाषा है। सदस्य देश कितने हैं? तो कुवैत, ओमान, सऊदी अरब, यूएई और कतर और बहरीन। कितने हैं? Oman, Kuwait, Oman, Saudi Arab, UAE, Qatar, Bahrain इसके सदस्य देश हैं। और सभी लोग आप याद रखिएगा इसकी स्थापना कब हुई है, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में आपसे स्थापना यही पूछा जाएगा।
चलिए आगे देखते हैं। अगली संस्था दोस्तों शंघाई सहयोग संगठन, मोस्ट इंपॉर्टेंट संस्था दोस्तों शंघाई सहयोग संगठन। इसकी स्थापना कब हुई है? 2001 में, कई बार पूछा गया है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो शंघाई में है। सदस्य देश कितने हैं? आठ सदस्य देश हैं। यह एक अस्थाई अस्थाई नहीं दोस्तों, स्थायी अंतर सरकारी संगठन है। और इसके आठ सदस्य देश कौन कौन से दोस्तों? तो इसमें देखिए भारत से उठाइए, भारत सब ऊपर जाइए, भारत के बाद ऊपर क्या है? पाकिस्तान है, पाकिस्तान के बगल में चीन है, चीन के बाद किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, कजाकिस्तान और रूस, ये इसके आठ सदस्य देश हैं। ठीक, 2017 में भारत और पाकिस्तान एस सी ओ के को सदस्य का दर्जा मिला था। ठीक दोस्तों, 2001 में इसकी स्थापना हुई, लेकिन भारत और पाकिस्तान इसके कब सदस्य बने थे? 2017 में। अगली संस्था दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट संस्था है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। अभी जो रसिया और यूक्रेन के बीच युद्ध का कारण बना है वो नॉट ये नाटो ही बना है, इसीलिए नाटो का तो मान के चलिए कि एग्जाम में आना तय है, आपसे पूछा जाता है, पूछा जा सकता है। अब देखिए रीजन क्या था यूक्रेन और रूस के बीच युद्ध का दोस्तों, ये रीजन था यूक्रेन नाटो का सदस्य बनना चाहता था और रसिया नहीं चाहता था कि यूक्रेन नाटो का सदस्य बने दोस्तों। ठीक, इसीलिए ये युद्ध छिड़ा है रसिया और, और यूक्रेन के बीच में। अब देखते हैं कि नाटो का स्थापना कब हुआ है। तो नाटो की स्थापना कब हुआ है? उन्नीस सौ उनचास में हुआ है। इसका मुख्यालय क्या है, कहाँ है? तो बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में इसका मुख्यालय है। यह अंतर सरकारी सेना संगठन है। कैसे संगठन है दोस्तों? तो सेना संगठन है। कुल सदस्य देश कितने हैं? तो तीस इसके कुल सदस्य। आपसे पूछा जा सकता है कि कुल सदस्य देश कितने हैं? तीस हैं। इसकी स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ उनचास में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो बेल्जियम के ब्रुसेल्स में इसका मुख्यालय है दोस्तों। ठीक, आगे देखते हैं। नाटो यूरोप और उत्तरी अमेरिका के मध्य एक सैन्य संगठन है। यूरोप और उत्तरी अमेरिका के मध्य एक सैन्य संगठन है दोस्तों। अगली संस्था है गुट निरपेक्ष आंदोलन। गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना कब हुई दोस्तों? उन्नीस सौ इकसठ में हुई है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? जकार्ता। इंडोनेशिया की राजधानी कहाँ है? जकार्ता में इसका मुख्यालय है। शीत युद्ध के दौरान अस्तित्व में आया था। यह कब अस्तित्व में आया था? शीत युद्ध के दौरान अस्तित्व में आया था। सदस्य कितने हैं? 120 सदस्य देश हैं और 17 पर्यवेक्षक देश हैं, मतलब पर्यवेक्षक में लगे हैं, इनको अस्थायी सदस्य बनाया जा सकता है दोस्तों। ठीक, अब नाम गुट निरपेक्ष को ही हम नाम बोलते हैं, एन ए एम। ठीक दोस्तों, नाम की स्थापना में भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के राष्ट्रपति नासिर और युगलोस, युगलोस, युगोस्लाविया के राष्ट्रपति जोसिप ब्रोज टीटो ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। किसने? भारत के प्रधानमंत्री पंडित नेहरू और मिस्र के राष्ट्रपति नासिर और युगोस्लाविया के राष्ट्रपति जोसिप ब्रोज टीटो ने, ने इसकी स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी गुटनिरपेक्ष आंदोलन का। ठीक दोस्तों, आगे हम देखते हैं, अगली हमारी संस्था है अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन दोस्तों, international solar alliance. Most important है दोस्तों, क्योंकि यह संस्था, इसका मुख्यालय कहाँ पर? भारत में है और इसकी स्थापना में भारत ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2015 में 30 नवंबर। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? गुरुग्राम में है। पेरिस सम्मेलन के दौरान भारत ब्राजील की पहल पर इसका स्थापना हुआ था पेरिस सम्मेलन के दौरान। यह अंतर सरकारी संगठन है। सदस्य देश कितने? 121 हैं। आगे देखते हैं इसके बारे में। सदस्य कर्क और मकर रेखा के मध्य आंशिक या पूर्ण रूप से आने वाले देश इसके सदस्य देश बन सकते हैं। ठीक, आगे देखते हैं अगली संस्था दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट संस्था ये भी है, इस्लामिक सहयोग संगठन, the organisation of Islamic cooperation, इसका फुल फॉर्म होता है दोस्तों। इसकी स्थापना कब हुई है? 1969 में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो सऊदी अरब के जेद्दा में इसका मुख्यालय है। यह भी अंतर सरकारी संगठन है। इसके कुल सदस्य देश कितने हैं? तो सत्तावन है दोस्तों। लेकिन दोस्तों इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि सबसे बड़ा इस्लामिक कंट्री इंडोनेशिया है, ये इसका सदस्य नहीं है। और भारत में भी बहुत ज़्यादा मुस्लिम रहते हैं, फिर भी ये भारत भी इसका सदस्य नहीं है। और इसकी स्थापना रबात, मोरक्को की राजधानी रबात में जो शिखर सम्मेलन हुआ था उसके तहत इसकी स्थापना की गई थी, इस्लामिक सहयोग संगठन दोस्तों। इसकी इसका इसके बारे में एनटीपीसी में पूछा हुआ है कि इसकी स्थापना कब हुई थी। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं, आपकी अगली संस्था है। अगली संस्था है अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपसे पूछा गया है एग्जाम में कि इस, किस, इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्तावन में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? तो atom for peace and development, atom शांति और डेवलपमेंट के लिए यूज किया जाए, इसका मुख्य उद्देश्य है। और यह विश्व का सबसे बड़ा परमाणु सहयोग केंद्र है दोस्तों। कुल सदस्य देश कितने हैं? तो एक सौ बहत्तर हैं। तो दोस्तों ये रही आपकी पूरे internationalorganization के बारे में। आप सभी लोग इसे तीन से चार बार देखें, देख लीजिए, आपको ये सारी संस्थाएं याद हो जाएंगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, आपसे मिलते हैं अगले लेक्चर में। तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।